और मेरे सुरवीरों, कैसे हो? तो आज हम पढ़ेंगे जीएस का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और वो है कोयला यानी कि कोल। इसमें मैं आप लोगों को ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपको पूरी तरह से याद हो जाएगा। वीडियो पूरी देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं तो बाद में जब वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे मिलता है बहुत मोटिवेशन। तो चलो बिना फालतू बकवास किए चलो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले बच्चा जान लेते हैं कि ये कोयला होता क्या, व्हाट इज कोल। तो कोयला जो होता है ना, ये काले रंग का, मतलब इसका रंग काला होता है या फिर भूरा होता है, एक ज्वलनशील पदार्थ है, मतलब जलने वाला पदार्थ है जो तलहटी अथवा अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। अब ये अवसादी चट्टानें क्या होती हैं, जैसे छोटे छोटे जो चट्टानें होती हैं, छोटी छोटी रॉक्स होती हैं, वो एक जगह पर इकट्ठा हो जाती हैं, ठीक है। तो इकट्ठा होने के बाद उसमें काफी लंबे समय के बाद मतलब उसमें जो चीजें इकट्ठा होती हैं, जैसे कि उसमें जो इस तरह की चट्टानें होती हैं उसमें जीवाश्म ईंधन पाए जाते हैं, जैसे इसमें कोयला हो गया, ठीक है, और उसके अलावा पेट्रोलियम हो गया, ऐसी सारी कई सारी चीजें इसमें पाई जाती हैं, तो इन्हें अवसादी चट्टान कहता है। तो ये क्वेश्चन आता है पेपर में कि कोयला कहाँ से प्राप्त होता है, तो इसका आंसर होगा तल तलछटी या फिर अवसादी चट्टान, ठीक है। तो पहला ऑप्शन यह आपका हो जाएगा। उसके बाद आता है कि कोयले में जो कोयला होता है इसके बारे में अगर हम बात करें कि इसमें क्या क्या होता है, तो कोयले में क्या क्या चीजें पाई जाती है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो कार्बन। तो कोयला जो होता है उसमें carbon, hydrogen, sulphur, oxygen, nitrogen और भी कई सारी चीजें होती हैं, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट आपके लिए इतना ही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या चीजें हैं आपके लिए, कार्बन, हाइड्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। फिलहाल इससे अभी तक मुझे कोई क्वेश्चन मिला तो नहीं, लेकिन जो जो चीजें आपको मिलता रहना वो देखते रहिएगा। और यहाँ पर देख लेते हैं कि ये किस तरह का पदार्थ होता है, ठीक है। तो ये एक खनिज पदार्थ है। कैसा, अगर इसके बारे में आए कि कोयला कैसा पदार्थ है, खनिज पदार्थ, यानी ये कैसा खनिज पदार्थ है, ये भी जीवाश्म। क्या होगा इसके बारे में क्या लिखेंगे हम बच्चा, ये जीवाश्म, ठीक है, जीवाश्म खनिज है। यानी ऐसा क्या, क्या होता है इसमें कि ये कैसे जीवाश्म होते हैं, यह होता है ना कि ये काफी सारे मतलब लंबे समय तक ये जमीन में दबे रहते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से इनमें परिवर्तन होता है। तो अभी हम इसके बारे में बात करेंगे, पहले हम इसके मोटे मोटे मोटी मोटी चीजों के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर इसकी अवस्था देख लो तो किस अवस्था में पाया जाता है, यह हमेशा ठोस अवस्था में पाया जाता है। अगर इसके हम रंग की बात करें तो इसका जो रंग होता है वो किस तरह का होता है, इसका रंग, तो इसका रंग या तो काला होगा या फिर भूरा होगा, ठीक है।
यहाँ पर देखो एक चीज और भी कि इसमें ये सारी चीजें मिली होती हैं, लेकिन ये जो प्रोड्यूस करता है ना वो कार्बन डाइऑक्साइड, यानी इसका इसका मतलब यह है अगर ये कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है, उत्पन्न करता है, तो इसका मतलब कि ये अच्छा स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। तो ये भी आ जाता है क्वेश्चन में कि इससे कोयले के जलने पर कौन सी गैस उत्सर्जित होती है, यानी कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है, तो उसका सही आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, ठीक है। तो रंग के बारे में जान लिया कि ये कोयला या भूरा होता है, और इनका प्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है, तो इनका प्रयोग जो होता है वो मतलब घरेलू उत्पाद में भी होता है, यानी इसको जलाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, है ना, घरों में जैसे जलाने के लिए, खाना बनाने के लिए, ठीक है, खाना बनाने के लिए, साथ ही साथ फैक्ट्रियों में, कारखानों में, ठीक है, खाना बनाने में। तो इस तरह से ये चीजें प्रयोग में होती हैं। कोयले के उपयोग के बारे में आप जानते हैं। इसका निर्माण कैसे होता है, अब मैं बात बताता हूं आपको कि ये जो जीवाश्म के बारे में मैं बात कर रहा था, तो यहां पर क्या होता है कि कोयले का निर्माण तब होता है जब लकड़ी या फिर कोई भी पौधे जो होते हैं ना वो टूट कर जमीन में दब जाएं, है ना, यानी कि ये पीठ में परिवर्तित हो जाते हैं काफी समय तक, लाखों वर्षों तक, लाखों वर्षों तक ये क्या होता है, अधिक तापमान और दाब, ठीक है, कैसे अत्यधिक तापमान, क्या क्या करेंगे, अत्यधिक तापमान और सॉरी अत्यधिक कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखते ना, अत्यधिक तापमान, कभी कभी लिखने में भी गलती हो जाती है। तो ये क्वेश्चन भी कई बार आया हुआ है, ठीक है, कि कैसे इसका निर्माण होता है। तो ये कई सालों तक, लाखों वर्षों तक जमीन में दबे रहते हैं और अत्यधिक तापमान, अत्यधिक ताप और दाब के कारण ये कोयले में चेंज हो जाते हैं, ठीक है। कौन सी चीजें जो लकड़ी होती हैं या फिर कोई जीव जंतु होते हैं, अगर वो लाखों लाखों सालों तक जमीन में दबे होते हैं तो वहां के अत्यधिक तापमान और दाब के कारण ये कोयले में परिवर्तित हो जाते हैं। उसके बाद बात आती है कि विश्व का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा है, यानी सबसे ज्यादा कौन सा देश है जो सबसे ज्यादा कोयला आयात करता है, यानी सबसे ज्यादा यूज कोयले का कहां पर है, तो इसका वही छोटी आंख वाले हैं, कौन से, चीन, ठीक है। इसीलिए उनकी आंखें छोटी होती हैं, क्यों? क्योंकि इतना धुआं करते हैं ना कि उनको साफ दिखता नहीं है, तो उसकी वजह से उनकी आंखें छोटी हो गई। तो ये अगर आता है कि विश्व का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा है, चीन, ठीक है। उसके बाद विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक, यानी कौन सा देश है जो और सभी देशों को सप्लाई करता है, तो वो है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया सबसे बड़ा क्या है, ऑस्ट्रेलिया जो है ये क्या है, सबसे बड़ा निर्यातक है, ठीक है। तो आज मैंने एक क्वेश्चन भी पूछा था कि ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है, तो ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा जो है वो डॉलर होती है, ये भी जाने रहिए, ऑस्ट्रेलिया की जो मुद्रा होती है वो डॉलर होती है। अच्छा, और comment में ये बताइएगा कि ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल यानी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है, ये आप लोग बताइएगा comment बॉक्स में, ठीक है। तो भारत में हम आ जाते हैं कि भारत में इसके उत्पादक राज्य कौन कौन से हैं। तो भारत में जो कोयले का उत्पादन वो तीन राज्य कौन से, नंबर एक पर तो आपका झारखंड है, ठीक है, दूसरे पे छत्तीसगढ़ है, कौन सा? छत्तीसगढ़। दूसरे पे छत्तीसगढ़ है और तीसरे पे जो आता है वो आता है बच्चा उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा। तो ये तीन इसके राज्य हो गए। अगर भारत के बारे में पूछता है कि भारत में सबसे ज्यादा उत्पादन किस राज्य में होता है, तो झारखंड में, दूसरे पे छत्तीसगढ़ है और तीसरे में उड़ीसा है। समझ में आ गई बात। अब यह आता है कि इस समय वर्तमान कोयला मंत्री कौन है। वर्तमान कोयला मंत्री, तो वर्तमान ये जब भी आप वीडियो देख रहे हो ना तो उस समय के जरूर सर्च करके देख लीजिएगा कि उस समय कौन है कोयला मंत्री। तो फिलहाल अभी के बारे में बता देता हूं, तो अभी जो है वो है प्रहलाद, ठीक है, प्रहलाद जोशी। ये कौन है? इस समय कोयला मंत्री हैं प्रहलाद जोशी। अब यहाँ पर थोड़ी सी इनके बारे में और भी बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो ये कैसा ईंधन है इसके बारे में मैंने बता दिया कि ये कैसा ईंधन है, एक जीवाश्म ईंधन है। और सबसे बड़ी चीज तो ये है कि जो भी जीवाश्म ईंधन की जो भी जरूरतें हैं ना, वो पूरे विश्व का एक चौथाई, यानी पूरी जरूरत का एक चौथाई पार्ट, कितना, वन फोर्थ पार्ट जो है वो कोयले से पूरा होता है। और इससे क्या काम होता है, तो कोयले का जो मैंने यहाँ यो खाना बनाने में यूज होता है, साथ ही साथ बिजली बनाने में भी, यानी विद्युत उत्पादन में, ठीक है, बिजली बनाने में। अब यहां पर आती है बिजली बनाने में, तो विश्व में 40% बिजली, 40% बिजली जो होती है वो किससे बनाई जाती है बच्चा, वो बनाई जाती है कोयले से। यानी यहां पर अगर बात आती है तो जितनी भी जरूरतें हैं विश्व की, उनका एक चौथाई जरूरत कोयला पूरा करता है, ठीक है, ऊर्जा के रूप में। और विश्व का 40% विद्युत उत्पादन, ठीक है, जितनी भी बिजली बनती है ना उसका 40% केवल कोयले से बनती है। बात आ गई समझ में। उसके बाद आता है ईंधन, और इसके साथ साथ कोयले का प्रयोग कहां कहां पर होता है। कोयले का प्रयोग जो होता है ना वो पेंट बनाने के लिए होता है। यहां पर लिख देते हैं कि कहां कहां पर इसका यूज होता है, तो ये सबको पता है, पेंट बनाने में इसका यूज होता है। फिर जो पॉलिश होती है ना, पॉलिश, जैसे जूते के पॉलिश हो गए या फिर आपके जो भी चीजें होती हैं, किसी भी चीज की पॉलिश के लिए जो पॉलिश बनाई जाती है किसी चीज को चमकाने के लिए, वो कोयले से बनता है। टाइपराइटर की जो स्याही होती है, कौन सी, टाइपराइटर की जो स्याही होती है, ठीक है, टाइपराइटर, इसकी स्याही बनाती है। साथ में टायर भी कोयले से ही बनते हैं, ट्यूब भी कोयले से बनते हैं, और जूते, ठीक है, जितनी भी और भी काफी सारे जूते आदि, यानी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कोयले से बनाई जाती हैं। ये बात आ गई समझ में। तो इसका मतलब क्या होता है, और इसके साथ साथ जो लौह और अयस्क के कारखाने में कोयले का भी प्रयोग बहुत ज्यादा, यानी लोहे के कारखानों में भी इसका प्रयोग बहुत ही ज्यादा होता है। अच्छा, एक चीज तो ये भी जान लो कि जो ये कोयला होता है ना, इसका मतलब यूज जो है वो बहुत ही नुकसानकारी है, यानी कि इससे बहुत सारी बीमारियां होती हैं इसको बनाने में, और ये पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचाता है क्योंकि इससे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है। तो इसका मतलब क्या है कि ये यानी एक ऐसा मानव जनित स्रोत है जिससे सबसे ज्यादा प्रदूषण होता है, तो इसका मतलब इसका यूज अच्छा नहीं है। तो जैसे जैसे टाइम चेंज हो रहा है ना, जैसे जैसे लोगों को पता लग रहा है कि ये ग्लोबल वार्मिंग का भी जिम्मेदार है, इसलिए अब कुछ देशों में इस पर प्रतिबंध भी लगाया जा रहा है। बात आ गई समझ में? तो यहां पर हम इतनी चीजें याद रख लिए। अब देखो एक चीज और भी है कि हमें ये भी याद करना होता है कि कोयले के बारे में कि इनके प्रकार कितने होते हैं, ठीक है। तो कोयले के प्रकार के बारे में ना, जैसे कि मैंने कहा था कि मेरा पेपर था, ठीक है, तो गर्मी बहुत लग रही थी, तो मैंने, मेरा एक फ्रेंड था, ठीक है, तो उससे मैं बोला कि बहुत प्यास लग रही है, तो उसका नाम जो है ना वो बिट्टू है। तो मैंने उससे कहा कि ए बिट्टू लिमका पिएगा, ठीक है, लिमका बहुत से लोग जानते, जैसे थम्स अप होता है ना, कोल्ड ड्रिंक होती है, थम्स अप, कोका कोला, उसी तरह से एक है लिमका, ठीक है। तो दोस्त का नाम था, दोस्त का नाम है लिमका मेरे, ठीक है। तो ये बिट्टू लिमका पिएगा। अब ये बात जैसे मैंने उसको बोली, क्योंकि हम लोग गए थे रेलवे का पेपर देने, तो उसने कहा अबे तूने तो गजब की चीज बोली, ए बिट्टू लिमका पिएगा मतलब ये तो कोयला हो गया सारे चारों के चारों। अब मैंने पूछा कैसे, तो उसने मुझे बताया कि ये कैसे। तो देखो ए से क्या हो गया, ए से हो गया एंथ्रेसाइट, क्या हो गया एंथ्रेसाइट, Koyle ke prakar। सो पहला देख रहा एंथ्रेसाइट। बिट्टू, तो बिट्टू का मतलब हो गया बिटुमिनस, क्या हो गया बिटुमिनस, बताओ समझ में आ रही है बात। फिर लिमका, लिमका के ली से केवल लेना है लिग्नाइट, क्या हो जाएगा लिग्नाइट। और पिएगा, ठीक है, पिएगा तो पिएगा का पी से केवल लेगा पीट। तो ये चार टाइप हो गए। पहला हो गया हमारा एंथ्रेसाइट, दूसरा हो गया हमारा बिटुमिनस, तीसरा हो गया लिग्नाइट और चौथा हो गया पीट। तो केवल इतना आपको याद रखना है, ए बिट्टू लिमका पिएगा। अब देखो ये मैंने उससे पूछा था और उसमें लिमका उसने पिया तो, लेकिन साथ ही साथ उस चार चीजें और दे गया क्या, अब इन चारों तरह के कोयले के नाम, ठीक है। अब हम इसमें क्या क्या चीजें देखते हैं। एक चीज ये जान लो कि जैसे जो भी कोयला होता है ना, जिसमें कोयले में कोयले की मात्रा ज्यादा होगी वो कोयला सबसे अच्छा होगा, ठीक है। तो यहां पर हम कार्बन के बारे में पढ़ लेते हैं। तो एंथ्रेसाइट में कोयला कितना होता है, चौरानबे से अट्ठानबे प्रतिशत, चौरानबे से अट्ठानबे प्रतिशत तक इसमें कार्बन होता है, ठीक है। यहां पर इस एंथ्रेसाइट कोयले में कार्बन की जो मात्रा होती है वो क्या होती है, चौरानबे से अट्ठानबे प्रतिशत तक को होती है, है ना। उसके बाद दूसरी चीज बिटुमिनस, बिटुमिनस में जो कार्बन की मात्रा होती है वो अठहत्तर से छियासी प्रतिशत, अठहत्तर से छियासी प्रतिशत। फिर आता है लिग्नाइट, लिग्नाइट में जो कार्बन की मात्रा होती है वो होती है 28 से 30 प्रतिशत। और उसके बाद लास्ट में आता है पीट, तो पीट में जो कार्बन की मात्रा होती है वो 27 प्रतिशत से कम होती है।
अब यहाँ से अब सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। मैंने क्या कहा है कि जिसमें सबसे ज्यादा कार्बन होगा ना, कार्बन जितना ज्यादा कोयला उतना अच्छा। तो यानी एंथ्रेसाइट में देखो चौरानवे से अट्ठानवे प्रतिशत तक कार्बन होता है। इसका मतलब जो एंथ्रेसाइट है ये क्या है, सबसे अच्छा कोयला। अगर ये पेपर में आता है आपका कि सबसे अच्छा कोयला कौन सा माना जाता है, तो आप नहीं भूलेगा सबसे अच्छा कोयला कौन सा है, एंथ्रेसाइट। और अगर यह आ जाए सबसे खराब कोयला कौन सा है, तो सबसे खराब कोयला है पीट। ठीक है, ये सबसे खराब है। क्यों? क्योंकि इसमें कार्बन की मात्रा जो है सत्ताईस प्रतिशत से कम है। तो सबसे बेकार, सबसे घटिया, सबसे खराब कोयला है पीट। बताओ, इतनी बातें समझ में आ गई, याद हो गई होंगी सारी चीजें। यहां पर देखो कि एंथ्रेसाइट जो होता है ना, इनका यूज जो होता है ना वो जो स्पेस हीटिंग होती है, जिससे कमरे वगैरह गर्म किए रखे किए जाते हैं ना, उन चीजों में इसका यूज होता है। बिटुमिनस का जो यूज होता है, इसका यूज होता है कि जो भाप या फिर जो बिजली से चलने वाले जो इंजन होते हैं ना, उनमें इसका यूज होता है। एक चीज और भी कि अगर ये पेपर बिटुमिनस कोयले से ही कोक बनाया जाता है, ठीक है, अगर ये पेपर में आता है कि कोक का निर्माण कैसे होता है, तो कोक का निर्माण बिटुमिनस से होता है। अच्छा, ये तो प्राकृतिक है, ठीक है, और ये जो है ये मानव निर्मित यानी बिटुमिनस से निकाला जाता है। बिटुमिनस का शुद्ध रूप होता है कोक। बात आगे समझ में, तो ये मानव निर्मित है, ठीक है। अब यहाँ पर लिग्नाइट की बात कर लेते हैं, तो लिग्नाइट जो होती है इसका भी यूज बिजली उत्पादन के लिए किया जाता है। लिग्नाइट का भी यूज बिजली उत्पादन के लिए किया जाता है। और इनके बारे में जान लिए कि ये सबसे बहुत ज्यादा नुकसानदायक होते हैं, बहुत ज्यादा हानिकारक होते हैं, ठीक है, इसलिए इनका यूज बहुत ही कम होता है किसी भी केस में। तो यहाँ पर आपको ये सारी चीजें याद हो गई होंगी कि अगर Koyle ke prakar के बारे में आपसे पूछा जाता है, केवल एक ही लाइन याद की रखिएगा, मुझे याद रखिएगा, मेरे दोस्त को याद रखिएगा कि ए बिट्टू लिमका पिएगा तो ए से क्या हो जाएगा एंथ्रेसाइट, बी से बिटुमिनस, ली से लिग्नाइट और पी पिएगा से पी से हो जाएगा पीट। तो सबसे अच्छा कोयला कौन सा है, एंथ्रेसाइट, ठीक है, सबसे अच्छा कोयला, और इसमें कार्बन कितना, चौरानवे से अट्ठानवे प्रतिशत। फिर बिट, बिट, बिट्टू यानी बिटुमिनस, इसमें कितना है, अट्ठा, अठहत्तर से छियासी प्रतिशत। फिर लिग्नाइट, इसमें कार्बन कितना है, अट्ठाईस से तीस प्रतिशत। और उसके बाद पीट, पिएगा पीट, तो इसमें कार्बन की मात्रा कितनी है, सत्ताईस प्रतिशत। मैंने कहीं कहीं पर कार्बन को कोयला बोल दिया, तो वो समझ लीजिएगा कि मैं कार्बन की बात कर रहा हूं, तो ये सारे के सारे इसके कार्बन के प्रतिशत हैं। अब इतने सारी चीजें यहां पर एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं इन चीजों को कि हमें क्या-क्या चीजें हमारे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। और बिना रिवाइज किए वीडियो को कैंसिल मत कीजिएगा, पूरी चीजें देखिएगा। एक बार हम देख लेते हैं कि यहां पर क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। क्वेश्चन ये आ सकता है कि कोयला कहां से प्राप्त होते हैं, तो कोयला कहां से प्राप्त होता है, अवसादी चट्टानों से। कहां से प्राप्त होता है, अवसादी चट्टानों से बच्चा, ठीक है।
कार्बन कोयले में कौन सी चीजें पाई जाती हैं, तो वहां पर ऑप्शन में आपका कार्बन, हाइड्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन में से कोई एक हुआ तो ये आपका सही हो। किस तरह का पदार्थ है, तो ये खनिज पदार्थ है, यानी ये एक जीवाश्म ईंधन है। कैसा है बच्चा? जीवाश्म ईंधन है, ठीक है। इसकी अवस्था कैसी होती है? ठोस होती है, रंग जो है वो काला या भूरा होता है, ठीक है। प्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है? खाना बनाने में होता है घरों में, ठीक है, बिजली बनाने में यूज होता है और इंजन इंजन को चलाने में यूज होता है, यानी काफी सारे फैक्ट्रियों में, कारखानों में इनका प्रयोग होता है। और ये पूरे विश्व के जितने भी ईंधन की जरूरत होती है उस जरूरत का एक चौथाई भाग कोयला पूरा करता है। इससे जो गैस निकलती है वो जलने पर वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड, इसलिए जहरीली गैस मानी जाती है, ठीक है। और उसके बाद आता है इसका निर्माण। इसका निर्माण जो होता है ना, ये जो इनके पेड़ पौधे के जो टूटे हुए भाग हैं या फिर कोई भी जीव है वो अगर जमीन के अंदर दब गया तो वो जमीन के अंदर अत्यधिक तापमान और दाब के कारण, ठीक है, ये कोयले में परिवर्तित हो जाते हैं। फिर ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि कोयले का निर्माण कैसा होता है, तो अत्यधिक तापमान और अत्यधिक दाब, अत्यधिक ताप और अत्यधिक दाब के कारण कोयले का निर्माण होता है, ठीक है। फिर विश्व का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा है, तो विश्व का सबसे बड़ा आयातक देश चीन है। याद कैसे रखोगे? याद रखोगे कि धुआं लगने से आंखें छोटी हो गई, तो किसकी आंखें छोटी होती हैं? चीन वालों की। तो इसका मतलब ये सबसे बड़ा आयातक देश चीन है। सबसे बड़ा निर्यातक देश ऑस्ट्रेलिया है, वहां धुआं नहीं होता, वहां धुआं नहीं होता, इसलिए वहां के लोग क्रिकेट अच्छा खेलते हैं। तो यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक देश याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया। भारत के अगर उत्पादक राज्य के बारे में पूछता है तो भारत में तीनों मैंने सीरियल से बता दिए। पहला नंबर पर है झारखंड, दूसरे पे छत्तीसगढ़ और तीसरे पे उड़ीसा, ठीक है। झारखंड याद रखिएगा, कोयला लगने की वजह से वो बार बार अपने कपड़े झाड़ते रहते हैं, तो झाड़ते रहते हैं, इसका मतलब झारखंड, ठीक है। और दूसरे पे छत्तीसगढ़, तीसरे पे उड़ीसा। और वर्तमान कोयला मंत्री अगर आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है तो जिस समय आपका एग्जाम हो उस समय आप चेक कर लीजिएगा नेट पर कि उस समय कोयला मंत्री कौन है। फिलहाल अभी तो प्रहलाद जोशी जी हैं। और उसके बाद इनका यूज मैंने देख लिया कि कहां कहां पर मैंने बताया कि पेंट में बनाने में, पॉलिश बनाने में, टाइपराइटर में, टायर, ट्यूब, जूते, इन सबको बनाने में इनका प्रयोग होता है। फिर Koyle ke prakar के बारे में याद रखिएगा कि ए बिट्टू लिमका पिएगा, बस इतना याद रखिएगा। ए से एंथ्रेसाइट, बी से बिटुमिनस, ली से लिग्नाइट और पी से पीट। और सबसे अच्छा कोयला कौन सा है? एंथ्रेसाइट। और सबसे खराब कोयला कौन सा है? पीट, ठीक है। जिसमें कार्बन की मात्रा ज्यादा हो, जिसमें कार्बन की मात्रा ज्यादा हो वो अच्छा कोयला, जिसमें कार्बन की मात्रा कम हो वो खराब कोयला। तो बताओ इतनी सारी चीजें समझ में आ गई। अच्छा, एक चीज ये भी कि इनका यूज जो है वो बहुत ही कम कर दिया गया है, ठीक है। इनका यूज बहुत ही कम कर दिया गया है क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा नुकसान करते हैं और इनकी जो जितनी तेजी से ये यूज हो रहा है, ऐसा माना जाता है कि एक टाइम आएगा कि ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, क्योंकि इनको बनने में लाखों वर्ष लगते हैं, इनको बनने में लाखों वर्ष लगते हैं और इनका यूज जिस तरह से हो रहा है, जिस तरह से इनका उत्खनन, इनकी खुदाई करके इनको निकाला जा रहा है, तो इस तरह से बताया जा सकता है कि जो ये जीवाश्म ईंधन है ये बहुत ही जल्द खत्म हो जाएंगे, इसलिए इनका प्रयोग जरूरत के हिसाब से करनी चाहिए। ठीक है, और ये बहुत ज्यादा नुकसानदायक भी है कि ये कोयला जो है उनकी वजह से अम्लीय वर्षा भी होती है और ग्लोबल वार्मिंग के संकेत भी इससे मिले हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड पर्यावरण में ज्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग का भी खतरा बना हुआ है। और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या होगा कि यहाँ के जो जलवायु परिवर्तन है उसका प्रभाव बहुत ज्यादा, जलवायु परिवर्तन पर बहुत ज्यादा इसका असर पड़ेगा। इसीलिए यह माना गया कि कई देशों ने अब इसका प्रयोग करना बंद कर दिया है। तो बच्चा मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कोयले के बारे में सारी चीजें समझ में आ गई होंगी और कोयले से आने वाला कोई भी क्वेश्चन आपके पेपर में अब गलत नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूं कि इस अब वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी और आपने अब तक वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। और जो बच्चे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारे हर क्लास की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। और साथ ही साथ जितनी भी रेगुलर क्लासेस हो रही हैं सारी की सारी क्लासेस अटेंड कीजिए। साथ ही आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो बिल्कुल भी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, वहां पर आपको फ्री टेस्ट और जो भी मैंने पढ़ाया है इसके फ्री ऑफ कॉस्ट ये नोट्स भी आपको हैंड रिटन नोट्स भी बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड होंगे। ठीक है, तो देर किस बात की, तुरंत ज्वाइन कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शुरू कीजिए अपने एग्जाम की तैयारी। तो चलो फिर मिलते हैं बच्चा अगली क्लास में, तब तक पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। जय हिंद, वंदे मातरम।